Hello friends and welcome to the session on completion of figures. देखिए, SSC CGL की बात करें तो completion of figures से बहुत इजी दो या एक क्वेश्चन आते हैं जो आप आसानी से कर लेंगे। बस आपको पैटर्न समझना होता है। समझ लीजिए कि बच्चों का खेल है, बट थोड़ा सावधानी के साथ बरतना, खेलना है, ठीक है। जैसे कि इस क्वेश्चन को देखें अगर हम, एक स्क्वायर है जिसमें एक डायग्राम है और आपको इस प्लेस पे बताना है कि यहाँ पे क्या आएगा, ठीक है। इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग, ये पैटर्न बिगड़ना नहीं चाहिए। तो आप कई तरीके से पैटर्न को देख सकते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर मैं इस छोटे से स्क्वायर की बात करूँ, उसमें चार छोटे स्क्वायर्स हैं जिससे मिलकर एक बड़ा स्क्वायर बना। तो इस छोटे स्क्वायर की बात करूँ तो इसमें एक सर्किल है, यहाँ पर एक स्क्वायर है और ये टिल्टेड स्क्वायर है और ये ट्रायंगल है, ठीक है। और अब देखिए, ये स्क्वायर इधर आ गया और ये फिगर इधर आ गया, सर्किल इधर आ चुका है, ट्रायंगल इधर आ चुका है और शेड इस साइड था लेकिन इस साइड ही मेंटेन्ड है। जो शेड है वो इस साइड में था और इस साइड पे ही मेंटेन है। तो वही चीज़ होगी, ये दोनों फिगर इधर आ जाएंगे और ये वाले फिगर इधर आ जाएंगे। शेड इस साइड था तो इस साइड ही रहेगा, इस साइड हमने शेड किया, ठीक है। अब आपको ये फिगर चेक करना है कि इन चार ऑप्शन में से कहाँ पर है, ठीक है। और ये तो नहीं है because this is different, we need circle, so this one is the figure, this is our answer, simple. ये देखिए, ये भी एक क्वेश्चन है जो एसएससी में मेरे ख्याल से अभी हाल में ही पूछा गया है। अब देखिए, इसमें भी वही सिंपल केस लगाना है आपको। अगर आप इस पार्ट को देखें, इस पे ये जो फिगर है, ये दोनों फिगर, इनका डायरेक्शन चेंज हो गया। इस पार्ट से इस पार्ट पे, इस फिगर का डायरेक्शन इधर था, अब इधर हो गया। सिमिलरली इनका डायरेक्शन इधर है तो इनका डायरेक्शन ऑब्वियसली इधर हो जाएगा, सिंपल। और वैसे भी देख के पता चल रहा है कि पैटर्न को ये कंप्लीट कर रहा है। तो आपको इस फिगर के लिए देखना है, ये तो हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, इन दोनों में से कोई एक है। आंसर is this because यहाँ पर सिर्फ एक ही हमें, क्योंकि ये एक सर्किल है कंप्लीट और इसके लिए मुझे सिर्फ एक पार्ट चाहिए, एक आर्क चाहिए। यहाँ पे दो आर्क हैं तो this can not be the answer, so this is our answer. तो कंप्लीशन ऑफ फिगर बहुत ईजी कंसेप्ट है और मे भी हो सकता है हम और कुछ क्वेश्चन डिस्कस करें और मे भी हो सकता है हम ना करें, because this is very easy part of reasoning, हर कोई कर सकता है।
थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए। तो completion of figure से जाइए और जितने ज़्यादा क्वेश्चंस हो सकते हैं आज आप completion of figure से कर लीजिए। प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन्हें आप सॉल्व कर लीजिए, तो आप समझ जाएंगे कि it's very easy. Only what you need is to crack the pattern. आपको सिर्फ उस पैटर्न को देखना है, उसे क्रैक करना।